नमस्कार, आप देख रहे हैं Kisan Tak और मैं हूँ आपका दोस्त अंकित शर्मा। आज इस वीडियो में बात करेंगे देश के मौसम की, देश में कहां आएगी आंधी, कहां आएगा तूफान और कहां गरज चमक के साथ बारिश हो सकती है। तो वीडियो के अंत तक बने रहें ताकि आपको पता चले आपके प्रदेश के, आपके जिले के, आपके शहर के मौसम का हाल। तो एक बार नजर डाल लेते हैं आईएमडी की पूर्वानुमान पे, लेकिन उससे पहले आपको बता देते हैं कि मिचौंग तूफान जो है वो लैंडफॉल कर चुका है और जिस मिचौंग तूफान ने इतनी तबाही मचाई थी अब वो जा चुका है, यानी कि अब वो शांत हो चुका है। लेकिन फिर भी इस तूफान ने बहुत सारी बारिश, बहुत सारा पानी, बहुत सारा जलभराव दिया है तमाम लोगों को जो बंगाल की खाड़ी के आसपास रहने वाले तटीय इलाकों के राज्यों के रहने वाले लोग हैं, उनको बहुत सारी परेशानी का सामना करना पड़ा है। अब एक बार बात कर लेते हैं सात दिसंबर के मौसम के पूर्वानुमान पे। मिचौंग तूफान शांत हो जाने के बाद लेकिन अभी भी आठ दिसंबर के आसपास से देश में फिर से बारिश की गतिविधि शुरू होंगी। देश के तमाम ऐसे राज्य हैं, तमाम ऐसे इलाके हैं जहां पर हल्की से मध्यम बारिश देखने को मिलेगी। तो आइए नजर डाल लेते हैं देश के मौसम के पूर्वानुमान पर और सात तारीख का हाल बता देते हैं कैसा रहेगा और कैसा रहा। तो आप देखेंगे कि उत्तर हिमालय क्षेत्र में मौसम शुष्क बना हुआ है। जम्मू कश्मीर, लद्दाख, गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद, हिमाचल प्रदेश में कोई खास हलचल नहीं है। लेकिन जो मैदानी इलाके हैं, अगर इनसे सटे हुए इलाकों की बात करें, पंजाब में, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली में, यहाँ पर विजिबिलिटी में कमी है और सुबह और शाम के समय कोहरे की स्थिति बनी हुई है और आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटे में यही हाल रहने वाला है। उत्तर पश्चिम में हवाएं चल रही है, जिस कारण से यहाँ पर ठंडी हवा लोगों को महसूस हो रही है। देश के अधिकांश हिस्सों में मौसम साफ है। पूर्वोत्तर के राज्यों की बात करें, असम, मेघालय, मणिपुर, नागालैंड, मिजोरम, त्रिपुरा में यहाँ पर हल्की से भारी बारिश और मध्यम बारिश देखने को मिलेगी। दक्षिण के इलाकों की बात करें, तमिलनाडु, पुडुचेरी, केरल में हल्की से मध्यम बारिश देखने को मिल रही है। बाद बाकी शेष स्थानों पर मौसम साफ है। अब बात कर लेते हैं आने वाले 24 घंटे कैसे रहने वाले हैं देश के। तो हमने जैसा कि आपको बताया था, देश के अधिकांश हिस्सों में मौसम शुष्क है। मिचौंग तूफान ने भी अपनी रफ्तार कम कर दी है, लेकिन लैंडफॉल होने के बाद भी देश के तमाम ऐसे हिस्से हैं वहां पर हल्की से मध्यम वर्षा हो रही है। अगर हम बात करें उत्तर हिमालय क्षेत्र की, मौसम साफ और शुष्क बना हुआ है। कुछ कुछ जगहों पर हल्की फुल्की बूंदाबांदी की खबरें आ सकती हैं। लेकिन अगर हम बात करते हैं पंजाब के साथ साथ दिल्ली, चंडीगढ़, हरियाणा, दिल्ली, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली के आसपास के रीजन की, चाहे उसमें उत्तर प्रदेश आता हो आपका, चाहे राजस्थान के कुछ इलाके आते हो, यहाँ पर सुबह शाम में आपको विजिबिलिटी में कमी दिखाई देगी। उत्तर पश्चिमी हवाएं चल रही हैं, जिस कारण से आपको ठंड का एहसास होगा, तापमान में हल्की सी गिरावट महसूस होगी, विजिबिलिटी की दिक्कत आ सकती है। तो यानी अगर आप ट्रेवलिंग करते हैं या फिर खेतों में काम करने वाले किसान हैं, वो थोड़ा सा इस बात का ध्यान रखें, क्योंकि विजिबिलिटी की जब कमी होती है, जब धुंध छाई रहती है, कोहरा छाया रहता है, तो कई सारे दिक्कतें का सामना करना पड़ता है। और खासकर ट्रेवलिंग करने वाले लोगों को फॉग लैम्प जरूर जला लें, क्योंकि ऐसे में एक्सीडेंट होने की चांसेस ज्यादा रहते हैं। पूर्वोत्तर के राज्य की बात करें तो आने वाले चौबीस से अड़तालीस घंटे के अंदर असम, मेघालय, नागालैंड, मिजोरम, मणिपुर, त्रिपुरा में बारिश देखने को मिलेगी और फॉग की स्थिति बनी रहेगी, यानी बारिश के साथ साथ यहाँ पर धुंध छाई रहेगी। दक्षिण के इलाकों की बात करें, दक्षिण में आपका तमिलनाडु, पुडुचेरी, माफ कीजिएगा, दक्षिण की बात करें तमिलनाडु, पुडुचेरी, केरल, कर्नाटका के आसपास के इलाकों में, कर्नाटका में तो नहीं है लेकिन कुछ इलाकों में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है और केरला में बारिश की स्थिति बनी हुई है।
लक्षद्वीप में भी भारी बारिश की संभावना है। तो यानी कि एक बार फिर से देश में 8 तारीख यानी 8 दिसंबर के बाद से फिर से एक बारिश का दौर शुरू होगा। अधिकांश हिस्सों में मौसम साफ रहेगा, लेकिन जहां विजिबिलिटी की कमी है, जहां कोहरा छाया हुआ है, तो वहां लोगों को खासकर ट्रैवलिंग के दौरान सड़क पर जब आप चल रहे हैं अपनी गाड़ियों के साथ में, तो आप सावधानी रखने की आवश्यकता है। लाइट का प्रयोग करें, डिस्टेंस मेंटेन करके चलें और स्पीड का भी ध्यान रखें, क्योंकि अधिक स्पीड में जब गाड़ियां चलती हैं और खासकर जब कोहरे का समय होता है तो दुर्घटना के चांसेस ज्यादा रहते हैं। तो खेती किसानी मौसम से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहें Kisan Tak. आज की इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।